अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। आज जो मैं लुक लेके आई हूँ वो है जी purple smokey eye makeup look, जिसके अंदर मैं आपको Smudge liner जैसा लुक जो है वो क्रिएट करके दिखाऊंगी। चलें जी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं ग्लैमरस फेस का पैलेट यूज़ करूँगी और इसमें से ये डार्क Purple कलर चूज़ करूँगी। ये देखें जी, जो सबसे ज़्यादा डार्क Purple कलर होगा वो वाला आपने पिक करना है। सबसे पहले मैं ट्रांजिशन शेड लगाऊंगी। इसी पैलेट में से ब्राउन कलर आपने लेना है और इसको आपने अपनी क्रीज़ के अंदर अप्लाई करना है एक फ्लफ़ी ब्रश के साथ। अगर आपकी आई छोटी है, आई अगर आपकी छोटी है तो फिर आप छोटा ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ करें, और अगर आपकी आई बड़ी है और स्पेस ज़्यादा है तो उसके लिए आप जो है वो बड़ा ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ करें। मेरी आईज़ बड़ी तो नहीं है, लेकिन मेरा जो लिड और आईब्रो का एरिया उसमें स्पेस काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा बड़ा ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ करती हूँ। अच्छा जी, अब मैंने ये पिंक कलर लिया जो अभी मैंने आपको दिखाया था, ये लिया और इसको भी फ्लफ़ी ब्रश के ऊपर लेके मैं इसको, ये देखें जी, क्रीज़ के अंदर जो है वो ब्लेंडिंग करते हुए अप्लाई कर दूँगी। अब मैं वही वाला डीप Purple कलर लूँगी और इसको फिंगर टिप के साथ लगाऊंगी। फिंगर टिप के साथ लगाने का ये फ़ायदा होता है कि ये डस्ट आउट नहीं होता। अगर हम ब्रश के साथ मैट कलर्स लगाते हैं, ज़्यादा अगर हमने लगाने हो तो वो ज़्यादातर डस्ट आउट हो जाते हैं। अगर आपने ब्रश के साथ लगाना भी है तो इसको इस तरह प्रेस करते हुए लगाएं, ये देखें इस तरीके से लगाएं। लेकिन बेहतर ये रहेगा कि आप इसको फिंगर के साथ अच्छे तरीके से पूरी लिड के ऊपर जो है वो अप्लाई कर लें। अब मैंने वही वाला पिंक कलर लिया जो मैंने क्रीज में लगाया था। इसको ब्लेंडिंग करने के लिए एक बहुत अच्छा ट्रिक है कि आप थोड़ा सा कलर पिक करें जो आपने क्रीज में अप्लाई किया था और उसको आप लिड वाले कलर के साथ उसके एजिस को जो है वो ब्लेंड कर दें। बहुत अच्छे तरीके से हो जाते हैं, ज़रा भी मसला नहीं होता, बहुत जल्दी हो जाते हैं। यही छोटे छोटे tips and tricks होते हैं मेकअप के जो कि हम यूज़ करें अपने मेकअप में तो हम अपने मेकअप को बहुत जल्दी और इजीली कर सकते हैं। यही आप मेरी वीडियोस में देखा करें, मैंने आपको बहुत से तरीक़ों से आपको मेकअप करना सिखाया हुआ है, बहुत आसान तरीक़ों से सिखाया हुआ है, जिसके लिए आप बेशक बिगनर हैं, बेशक आप प्रोफेशनल हैं, आप अपना मेकअप जो है बहुत ईजी तरीके से कर सकते हैं। अच्छा जी, ये मैंने पेंसिल ब्रश के ऊपर ब्लैक कलर लिया है। अब मैंने अभी Liner नहीं लिया, मैंने ब्लैक कलर ही बस लिया है और इसको मैं जो है वो Liner की तरह पहले अप्लाई करूँगी और मोटा मोटा अप्लाई करूँगी। अगर आपको कम लगे आपने थोड़ा सा और लेना है, ये देखिए मैंने थोड़ा सा और डार्क कर लिया इसको। अच्छा जी, ये देखिए पहले मैंने ब्रश लिया है, ब्रश के ऊपर भी ब्लैक कलर अप्लाई किया और इसको मैं यहाँ पे फिर से लगाऊंगी ताकि मैं थोड़ा सा ज़्यादा इसको कलर दे सकूँ। ब्लैक कलर हमने इसको ज़्यादा देना है क्योंकि ये Smudge liner look है। ये देखें इससे ये सही तरीके से नहीं हो रहा था, डस्ट आउट हो रहा था, हमारा Purple कलर भी डस्ट आउट हो रहा था, क्योंकि आपको पता है ग्लैमरस फेस की पैलेट अच्छी तो है लेकिन कुछ उसके कलर्स जो हैं वो डस्ट आउट होते हैं। तो फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने फिंगर पे ब्लैक कलर लिया और उसको इस तरीके से लगा लिया। ये देखिए इस तरीके से भी हम लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हम ब्रशेज़ ही यूज़ करें। ये देखिए कितना अच्छा लग गया है और आराम से लग गया। ये देखें जी ब्लेंड भी हो गया है और लग भी गया हमारा ये कलर।
ये देखिए पर्पल के साथ कितना अच्छा मर्ज हो गया है। जहाँ जितना ऊपर हमने लेके जाना है हम उतना लेके जा सकते हैं, फिंगर के साथ भी कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है कि हमारे पास कोई स्पेसिफिक ब्रश होगा तो हम ये लुक क्रिएट करेंगे, हम इसे फिंगर के साथ भी कर सकते हैं। ये देखें जी कार्ला सीक्रेट्स का ये पैलेट है, contour and blush and lip palette भी इसे कह सकते हैं, लेकिन इसके अंदर से ये जो वाइट कलर है इसको मैं as a white kajal use करूँगी किसी भी ब्रश की बैक साइड के साथ। अच्छे तरीके से हम इसको आई के अंदर अपने अप्लाई कर लेंगे। लैशेज़ को आप कोशिश करें कि नीचे वाली लैशेज़ को ना लगे, कम से कम हो तो लगे, नहीं तो हम इसको मस्कारे के साथ जो है वो कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं। अच्छा जी, ये पिंक कलर जो मैंने पहले लिया था ऊपर क्रीज़ के लिए, वही मैं अब आ, अपनी लैश लाइन, नीचे वाली लैश लाइन के साथ जो है वो ब्लेंड करते हुए इसको लगा दूँगी। और फिर मैं अब लैशेज़ लगाएंगे हम। लैशेज़ के लिए मैं एस टी लंदन की जो है वो ग्लू यूज़ करूँगी। इसके लिए मैं एक Liner ब्रश लूँगी। आपके पास अगर कोई एक्स्ट्रा Liner ब्रश पड़ा हो आप उसको स्पेशली इसी के लिए रख लें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये ग्लू के लगाने से ज़ाहिर सी बात है ये उस काबिल नहीं रहता, Liner लगाने के काबिल नहीं फिर रहता। इसको आप ग्लू के लिए रख लें। और हर दफ़ा मैं आपको लैशेज़ लगाने का तरीका इसलिए बताती हूँ ताकि आप जो मेरी वीडियो फ़र्स्ट टाइम देख रहा है तो उसको भी पता चल जाए कि सबसे आसान तरीका जो है वो ये है लैशेज़ लगाने का। इससे आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। जिस तरीके से जहाँ पे आप लैशेज़ रखेंगे वहीं पर ही वो वहीं पर ही लगेंगी जाके और कहीं इधर उधर नहीं लगेगी। लैशेज़ लगाने से पहले आपने मस्कारा जो है वो लाजमी अप्लाई करना है अपनी अपर लैशेज़ और लोअर लैशेज़ पे, ताकि वो जो आपके पाउडर्स वगैरह, बेस वगैरह जो भी हमारी लैशेज़ पे लगी हुई है वो सब कुछ यानी कि कवर हो जाए। और नीचे वाली जो लैशेज़ हैं वो मस्कारा लगाने से बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती हैं, ऐसे जैसे डॉल इफेक्ट लगता है हमारी आइज़ का। और जो वैसे भी वो छोटी छोटी होती हैं, इतनी ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं होती, जब हम मस्कारा अप्लाई करते हैं तो बहुत अच्छी लगती हैं, लंबी लंबी लगती हैं और घनी लगती हैं, इसलिए नीचे वाली लैशेज़ को भी लाजमी मस्कारा लगा लिया करें। अच्छा जी, अब मैंने अपनी लैशेज़ अटैच कर दी। उतनी देर में मैंने ग्लू को ड्राई होने दिया था। जितनी देर में मैंने मस्कारा अप्लाई किया उतनी देर में वो ग्लू भी उतनी ड्राई होगी जितनी हमें चाहिए थी ड्राई। और फिर उसके ऊपर हम आ, किसी भी ट्वीज़र के साथ जो है वो या हाथ के साथ भी हम अपनी लैशेज़ को ऊपर रखेंगे, कैप की तरह यानी कि हैट की तरह हम इसको ऊपर रखेंगे और वो देखें उसी टाइम ऊपर लग जाती हैं। अब मैं ये मस हाइलाइटर लूँगी और वेट ब्रश के ऊपर मैं हाइलाइटर लूँगी और अपनी ब्रोबोन को और अपने जो इनर कॉर्नर है आई का उसको मैं अच्छे तरीके से जो है हाईलाइट कर लूँगी। अच्छा जी, अब हमारी लुक हो गई है कंप्लीट। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की आसान तरीके से वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको ईजिली मिल सके। आ, आ, इसी तरह ही मैं आपको मेकअप की इजी और सिंपल से ट्रिक के साथ मुश्किल से मुश्किल दिखने वाला मेकअप जो है वो मैं सिखाती रहूँगी इंशाल्लाह। और पहले भी मैं सिखा चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पे जाके मेरी जो भी वीडियो आप देखेंगे आपको इंशाल्लाह ज़रूर पसंद आएगी। और बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको मेकअप सिखाया हुआ है।
जिनको नहीं भी आता वो भी एक ही दफ़ा देख के जो है अपनी लुक क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा जी, आप मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।